बिहार के पश्चिम चंपारन में नरकटिया गंसाइथ सभी मजीदों में ईद की नमाज अदा करने के साथ सभी मुस्लिम भाईयों ने देश में आमन चैन की दूआ मांगी। इद उलफितर का मतलब छुटियों का साराश होता है क्योंकि इसका अर्थ उकवास तोड़ने का त्योहार है। इद उलफितर शबाल के पहले तीन दिनों के दोरान मनाया जाता है जो मुस्लिम कैलेंडर में दसमा महीना है। इद को इद उलफितर की नाम से भी जाना जाता है। मानेता है कि इस दिन पैगंबर हजरत मुहमद बद्र की लड़ाई से विजय होके वापिस लोटे थे। अब लोगों ने पैगंबर की सफलता पर अपनी खुशी जाहिर करने के लिए आपस में मिठाईयां बाटी थी और विविन प्रकार के भोजन बनाए थे। की खुशियों का तेवहार है। इस दिन लोग सुबह सवेरे नहाद होकर नए कपड़े पहनते हैं और सुबह ईद की नमाज अदा करते हैं। लोगों का एक दूसरे के घर आना जाना होता है। घर पर मीठे और स्वादिश्ट पकवान बनाये जाते हैं। बच्चों को करते हैं। अब बनायेंगे।